नेक्स्ट कॉलर हैं सरोज गुपता जी स्वागत है आपका मैडम नमंते नमस्कार मैम कहां से बात कर रही हैं मैं मुंबई से बात कर रही हूँ सवाल करिये मुझे कुछ भी खाती हूँ ऐसा गैस बनाता है बार बार जुलाग जाना पड़ता है उमर कितनी है आप की? 35 बाहर का तो नहीं खाती है आप? नहीं नहीं मैं बाहर का कुछ भी नहीं खाती हूँ मेरे को कुछ भी हज़म ही नहीं होता है ठीक है माँ जी अच्छा देखिए अगर कुछ भी खाने से बहुत गैस बनने लगे तो एक बार आदमी को अपना सोनोग्राफी कराना चाहिए ऐसे पेट का मौाइना यानि जांच करानी चाहिए अगर कुछ भी खाने से ऐसा होता है तो अक्सर पित्ते में पत्री हो जाती है मैं दुआ करता हूं कि नहों लेकिन एक बार जांच हो जानी चाहिए और अगर आप नहीं कराना चाहते तो एक नुस्खा मैं आपको बताता हूं सौफ, धनिया, मेथी सौफ, धनिया और मेथी का सौसो गिराम लेके चूरन बना ले और एक आता है नमक, जैतून, असली लें नकली भी आता है असली नमक, जैतून लें एक चुटकी पानी में मिला दें और सौफ, धनिया और मेथी का एक चमच पाॉडर चूरन खाकर ये पानी पी लिया करें दिन में दो बार खाने से पहले लेना आपके लिए बहतर है मुझे अमीद है कि आपको फाइदा मुमकिन है